नमस्कार दोस्तों, मैं जतिन आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं Crypto Money Mantra के एक नए वीडियो में। आज के इस वीडियो में हम बातचीत करने वाले हैं CryptoCurrency Market के अंदर आई एक बड़ी गिरावट के बारे में जो हमने कल यहां पर देखी थी। ऑलमोस्ट यहां पर मार्केट एक क्रैश यहां पर लिया था। इन सब चीज़ों के बारे में बातचीत करेंगे कि कहां पर है अगला सपोर्ट, यहां पर मार्केट में कहां तक मार्केट नीचे की तरफ जा सकता है, क्या कोई बाउंस बैक यहां पर एक्सपेक्टेड है या नहीं है। इन सब चीज़ों के बारे में बातचीत करने वाले हैं हम आज के इस वीडियो में। तो आगे बढ़ने से पहले आप सब लोग से कहना चाहूँगा कि अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब का बटन बिल्कुल दबा लीजिएगा, बेल आइकन को भी ऐसे दबा लीजिएगा ताकि आपको सारे नोटिफिकेशन मिल सके हमारे वीडियो से रिलेटेड। और साथ ही साथ इस वीडियो को जरूर लाइक कर दीजिएगा ताकि हमको मोटिवेशन मिल सके आप सब लोग के लिए ऐसे वीडियोस बनाने के लिए। तो चलिए दोस्तों, अब इस वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, आप सब लोगों ने अगर कल का वीडियो अगर देखा है तो उसमें मैंने आपको क्लियर कट ये चीज़ बताई थी कि मार्केट में ज़्यादा ओवर एक्साइटेड होने की ज़रूरत नहीं है, मार्केट आने वाले वक्त के अंदर काफ़ी अच्छे तरीके से गिर सकता है। मैंने आपको Ethereum का रेजिस्टेंस 1700 के आसपास मैंने आपको बताया था और वहीं के आसपास से ही 1700 से जस्ट थोड़ा सा पहले सोलह सौ, वन सिक्स एट थ्री के पास से ही जो है Ethereum बेसिकली रिजेक्ट हो गया और वहां पर एक पैटर्न देखने को मिल रहा था जो कि मैंने आप सब लोगों को Twitter पे हमारे जो है उस पर अपडेट कर दिया था। तो चलते हैं हमारी कंप्यूटर स्क्रीन पर, आप सब लोगों को सारी अपडेट देते हैं, क्या कुछ प्राइजेस चल रहे हैं, क्या कुछ एक्सपेक्टेड है आने वाले समय में। तो चलते हैं हमारी कंप्यूटर स्क्रीन पे। तो दोस्तों यहाँ पर अभी आप देख सकते हैं कि Bitcoin का प्राइस जो चल रहा है वो चल रहा है 18,833 और Ethereum का प्राइस चल रहा है 1528। यहाँ पर आप देख सकते हैं थोड़ी सी यहाँ पर जो है वो हल्की सी रिकवरी है क्योंकि मार्केट यहाँ पर जो है 1500 के नीचे चला गया था, तो अभी यहाँ पर 1530 के आसपास हमको नजर आ रहा है। बीएनबी हमको यहाँ पर 265 के आसपास नजर आ रहा है और यहाँ पर ओवरऑल मार्केट सिनेरियो जो है यहाँ पर रेड ही नजर आ रहा है। ओवरऑल मार्केट हमको यहाँ पर रेड नजर आता है। और अभी यहाँ पर हम चलेंगे एक ट्वीट पे जो कि मैंने कल आपको यहाँ पर करके बताया था, ट्वीट यहाँ पर बताई बेसिकली आपको दिखाया था। अगर आप इस ट्वीट को देख रहे हैं यहाँ पर, तो यहाँ पर देखिए मैंने यहाँ पर क्लियरली आप सब लोगों को Twitter पे ये चीज़ वार्न कर दिया था कि another bearish pattern on bitcoin chart. और यहाँ पर हम देख सकते हैं कि पहले जो था ये राइजिंग वेज था जो कि ब्रेकडाउन हुआ, फिर ये यहाँ पर बेसिकली एक बेयर फ्लैग था जो कि यहाँ पर ब्रेकडाउन हुआ, फिर उसके बाद हमको एक डिसेंडिंग ट्रायंगल मिल रहा था जो कि मैंने आपको अपडेट किया था यहाँ पर जब प्राइस था 19777, राइट। तो यहाँ पर 19,777 का जब प्राइस था तब उस समय पर हमने ये स्क्रीनशॉट कैप्चर किया और आप सब लोगों के साथ शेयर किया था हमारे Twitter हैंडल पे। और उसके कुछ समय के बाद मैंने मतलब यहाँ पर ये सात बज के चौबीस मिनट पे शाम को शेयर किया था और रात को अगर हम देखेंगे तो मैंने आपको दोबारा एक ट्वीट करके ये चीज़ दिखाया था कि देखिए यहाँ पर ये प्राइस ड्रॉप हो चुका है, जहां पर हमने एक्सपेक्ट किया था कि यहाँ पर मार्केट नीचे गिर सकती है। वो सारी चीज़ें यहाँ पर एक्चुअली में हुई। Twitter पे ये सारी चीज़ें यहाँ पर आप सब लोगों को मिली गई होंगी। अगर आप हमारे Telegram Channel पर भी जुड़े हुए हैं वहाँ पर भी मैंने आप सब लोगों को ट्वीट शेयर किया था। उसी के साथ साथ मैंने आप सब लोगों को Ethereum से भी रिलेटेड जो यहाँ पर ट्वीट था वो भी मैंने शेयर किया था कि देखिए यहाँ पर एक राइजिंग वेज पैटर्न जो है यहाँ पर बन रहा है। और मैंने ये चीज़ बताई थी कि देखिए 1700 से लेकर 1725 के बीच में जो है कि रेजिस्टेंस बनता है, अगर वहाँ वहाँ पर बेसिकली 50% ऑफ रिट्रेसमेंट भी है और यहाँ पर हॉरिजॉन्टल रेजिस्टेंस भी है, लेकिन यहाँ पर एक राइजिंग वेज पैटर्न हमको देखने को मिल रहा था which is a bearish formation. मैंने ये चीज़ क्लियरली बताई थी। और उसके बाद यहाँ पर मार्केट में क्या कुछ हुआ वो तो आप सब जानते ही हैं। एक और स्क्रीनशॉट शेयर किया था जो कि 15666 पे था और आज तो मार्केट एक्चुअली में 1500 के भी नीचे आ गया। ये भी पैटर्न ब्रेक कर दिया है मार्केट ने। तो अभी इस समय पे मार्केट का सिचुएशन जो है वो है बेरिश। अब यहाँ पर कहाँ तक बेरिश हो सकता है, क्या कुछ यहाँ पर सिनेरियो लग रहा है, उन सब चीज़ों के बारे में बातचीत करते हैं। तो देखिए यहाँ पर अगर मैं BTC USD का अगर ये मैं चार्ट देखूं तो यहाँ पर मेरे को एक अच्छा खासा यहाँ पर गिरावट तो नजर आ गई है। अब आगे क्या, what is next? तो सबसे पहले ना एक बारी के लिए डेली चार्ट पे चलते हैं और आप सब लोगों को एक फैक्ट बताते हैं कि यहाँ पर एक बहुत ही अच्छा फैक्ट क्या है। देखिए यहाँ पर बेयर्स के लिए अच्छा फैक्ट है, लेकिन बुल्स के लिए ऑफकोर्स ये एक अच्छा फैक्ट नहीं होगा। अगर आप यहाँ पर एक चीज नोटिस करेंगे इस पूरे सेगमेंट में, तो इस पूरे सेगमेंट में आपको जो जो सबसे नीचे की जो क्लोजिंग मिली है वो यहाँ पर मिली है, राइट। तो यहाँ पर जो हमको जो क्लोजिंग मिली थी वो मिली थी हमको यहाँ पर क्लोजिंग हमको ऊपर की तरफ अगर हम देखेंगे तो हमको नजर आएगा कि मिली थी 18,956 पे, राइट। 18,956 is was the actually अगर इस बेयर मार्केट का जो है लोएस्ट क्लोजर था। लेकिन कल यहां पर मार्केट में जब गिरावट आई तो यहां पर हम देख सकते हैं कि जो अब जो लोएस्ट क्लोजर हो चुका है वो हो चुका है 18,769 का। तो यहां पर ये जो क्लोजर है अब यहां पर एकदम लोएस्ट क्लोजर हो चुका है। यहां पर पिछले अगर मैं बात करूं पिछले डेढ़ साल के अंदर तो ये एक लोएस्ट क्लोजर हमको यहां पर दिखा है। इससे नीचे के लेवल पर अभी तक Bitcoin ने क्लोजर नहीं दिया है पिछले बीते कुछ समय के अंदर। अगर मैं बात करूं डेढ़ दो साल के अंदर हमको यहाँ डेढ़ साल के अंदर करीब करीब बेसिकली दिसंबर 2020 में हमको जो है इसके नीचे इस लेवल के नीचे क्लोजर देखने को मिला था। उसके बाद तो बुल रन आ गया और बुल रन आने के बाद जब ये बेयर मार्केट आई है तब यहाँ पर हमको एक लोएस्ट क्लोजर हमको डेली चार्ट पर देखने को मिल गया, जो कल की डेट कल की कैंडल क्लोजर के साथ हमको देखने को मिला था। और अगर हम अभी हम देखेंगे तो वीकली कैंडल भी यहाँ पर रेड है, तो वीकली कैंडल हमको ये चीज देखना है कि कौन से लेवल पर यहाँ पर क्लोजर देता है, क्योंकि वीकली जो सबसे लोएस्ट क्लोजिंग जो हमको अभी तक मिली है वो अगर हम यहाँ पर देखेंगे तो हमको मिली है 19,294, मतलब कि 19,000 के ऊपर ही हमको देखने को मिली है, के, के आसपास बेसिकली देखने के लिए मिली है, लेकिन हमको उसके नीचे यहाँ पर जो है वीकली कैंडल क्लोजर देखने को नहीं मिला है। अब हमको देखना ही है कि वीकली कैंडल क्लोजर 19,000 के नीचे मिलता है, कहाँ मिलता है, उसके हिसाब से आगे की स्ट्रैटेजी जो बनाई जा सकती है। मेरे हिसाब से अगर मैं बात करूं तो जिस हिसाब से अभी तक लोएस्ट क्लोजिंग हमको डेली चार्ट पे मिली है, मार्केट के चांस और ज़्यादा बढ़ जाते हैं नीचे जाने के लिए। और यहाँ पर अगर हम बेसिकली अगर हम चार घंटे के चार्ट पे अगर हम एक बारी के लिए अगर हम आ जाएं तो हमको कुछ चीज़ें नज़र आएंगी कि देखिए मार्केट जब गिरा, यहाँ पर जो लोएस्ट पॉइंट जब बनाया है और उसके बाद जो बेसिकली है वो यहाँ पर बेसिकली एक रेजिस्टेंस बना लिया मार्केट ने। करीब करीब अगर मैं बात करूं तो 19,000 के आसपास का एक यहाँ पर कुछ रेजिस्टेंस बनता है। प्लस ये जो एक विक आई थी, विक से भी यहाँ से रिजेक्ट वापस हो गया था मार्केट नीचे की तरफ, सेलिंग प्रेशर दोबारा आ गया था। तो यहाँ पर भी हमको एक बन जाता है जो कि है समवेयर अराउंड 19,280 या फिर हाँ 19,080 80 के आसपास, 19,000 के थोड़ा सा ऊपर बेसिकली यहाँ पर हमको एक रेजिस्टेंस देखने को मिलती है जो कि छोटे टाइम फ्रेम पर है, चार घंटे के चार्ट पर। तो इस लेवल को हमको थोड़ा सा ध्यान में रखना है। तो कहने का मतलब ये है कि अगर मार्केट इस लेवल के आसपास यहाँ पे रहता है और मार्केट कॉन्टिन्यूसली रिजेक्ट होता रहता है तो यहाँ पर हमको और बड़ी गिरावट देखने को मिल सकती है Bitcoin के चार्ट के ऊपर। कौन से लेवल्स है, क्या कुछ लेवल है, वो मैं आपको ऑलरेडी शेयर कर चुका हूँ वैसे हमारे वीडियोस के अंदर, लेकिन फिर भी आप सब लोगों को अगर हम वीकली चार्ट पर अगर हम लेके चलें तो आप सब लोगों को एक चीज़ बहुत ही अच्छे तरीके से यहाँ पर समझ में आएगी कि देखिए यहाँ पे फोर्टीन थाउजेंड का जो लेवल है, ये वाला लेवल जहाँ पर कि एक बार यहाँ पर विक थी, राइट, ये बेसिकली इस लेवल की अगर मैं बात करूं तो this was fourteen thousand के आसपास का लेवल, बेसिकली thirteen thousand nine hundred and eighty का लेवल था। ये मेरे को बहुत अच्छे से याद है क्योंकि मैंने इस, इस ग्रोथ को जो है अच्छे तरीके से उस समय पे हमने यहाँ पर एनालाइज किया था और फोर्टीन थाउजेंड के आसपास हिट हुआ था ये, और ये फोर्टीन थाउजेंड के आसपास का ये लेवल बनता है। उसके बाद अगर मैं बात करूं नीचे की तरफ तो यहाँ पर और भी लेवल्स बनते हैं जो कि इंपॉर्टेंट रहेंगे। ये ट्वेल्व थाउजेंड के आसपास का लेवल, एटी, इलेवन थाउजेंड फाइव हंड्रेड का लेवल हो सकता है, राइट, या फिर ट्वेल्व थाउजेंड के लेवल के आसपास की हम बात कर सकते हैं, या फिर हम यहाँ पर भी एक और ये देख सकते हैं ये लेवल जो कि है ट्वेल्व थाउजेंड फाइव हंड्रेड के आसपास का लेवल है। तो ये जो इंपॉर्टेंट लेवल्स हैं, these are the support. अभी यहाँ पर इमीडिएट सपोर्ट अगर मैं बाद में बात करूँ, कुछ समय के बाद अगर यहाँ पर जो मेरे को नजर आता है that is फोर्टीन थाउजेंड का लेवल। फोर्टीन थाउजेंड का लेवल काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा यहाँ पर Bitcoin के लिए, अब क्योंकि यहाँ पर फिसल चुका है Bitcoin, नाइनटीन थाउजेंड फाइव हंड्रेड के नीचे आ चुका है। उसके उससे पहले एक बहुत ही छोटा सा सपोर्ट जो कि मेरे को नहीं लगता कि कोई बहुत ज़्यादा अहमियत रखेगा मार्केट के अंदर, which is seventeen thousand six hundred. ये कोई बहुत ज़्यादा अहमियत नहीं रखने वाला है मार्केट में क्योंकि यहाँ पर कोई बहुत बड़ा स्ट्रॉन्ग यहाँ पर सपोर्ट नहीं है। आप देख सकते हो कि यहाँ पर कोई वॉल्यूम भी जनरेट ज़्यादा नहीं हुआ है क्योंकि यहाँ पर एक बार ही सिर्फ और सिर्फ यहाँ पर मार्केट एक बार आया था, फिर उसके बाद नीचे बेयर मार्केट स्टार्ट हो गया था, और जब बुल मार्केट स्टार्ट हुआ तभी भी यहाँ पर कुछ ज़्यादा समय के लिए रुका नहीं था मार्केट। तो कोई यहाँ पर बड़ी वॉल्यूम नहीं है इस जगह के आसपास।
तो मुझे लगता है कि यहाँ पर मार्केट नीचे की तरफ पूरे चांसेस हैं यहाँ पर नीचे गिरने के, और मेरे को यहाँ पर पूरा एक्सपेक्टेड है कि मार्केट हमको 14,000 से लेकर 11,500 की रेंज में आने वाले वक्त के अंदर हमको देखने को मिल सकता है। तो ये इन सब चीज़ों के लिए हमको प्रिपेयर रहना चाहिए। साथ ही साथ अगर हम यहाँ पर बात करें Ethereum की, तो Ethereum के चार्ट के ऊपर भी हमने यहाँ पर अच्छी खासी जो है वो गिरावट हमने देखी है कल। अगर हम डेली चार्ट पर अगर हम आ जाएं तो मैंने आप सब लोगों के साथ जो चार्ट शेयर किया था उसी के बारे में बेसिकली हम बात करेंगे। सबसे पहले थोड़ा सा यहाँ पर जो है वो छोटे टाइम फ्रेम पर आ जाते हैं, चार घंटे के चार्ट पे, ताकि हमको क्लियरली नजर आ जाए जो चार्ट हमने आप सब लोगों के साथ शेयर किया था। तो यहाँ पर हम क्लियरली देख सकते हैं कि ये है बेसिकली कुछ लेवल्स जो कि यहाँ पर एक राइजिंग वेज फॉर्मेशन हमको देखने को मिल रहा था, जो कि नीचे की तरफ ब्रेकडाउन हो चुका है। काफ़ी अच्छा था, सपोर्ट भी जो था वो यहाँ पर ट्रेंड लाइन सपोर्ट वो ब्रेक हो गया और अभी के लिए प्राइजेस थोड़ा सा ऊपर की तरफ है। राउंड अबाउट अगर मैं बात करूँ तो 1535 1540 के आसपास के लेवल्स जो कि यहाँ पर एक हॉरिजॉन्टल यहाँ पर रेजिस्टेंस भी बनाते हैं, उसी के आसपास बेसिकली अभी प्राइजेस यहाँ पे चल रहे हैं और उम्मीद है कि यहीं से ही प्राइजेस दोबारा से रिजेक्ट हो सकते हैं, थोड़ा बहुत ऊपर की तरफ में भी। लेकिन मेरे को ये चीज लगता है कि this is an shorting opportunity, जहां पर अगर हमको 1530 के ऊपर कहीं पर भी प्राइसेस अगर देखने को मिल रहे हैं, that is a shorting opportunity. In fact अगर मैं 1520 के ऊपर भी अगर प्राइसेस अगर देखूं तो वो एक अच्छी खासी शॉर्टिंग अपॉर्चुनिटी है और उसके बाद मार्केट हमको हो सकता है कि आने वाले वक्त के अंदर हमको वापस नीचे की तरफ जाता हुआ दिख जाए बहुत जल्दी और यहाँ पर एक और बड़ा क्रैश हमको यहाँ पर देखने को मिल सकता है बहुत ही जल्दी मार्केट के अंदर। तो ये सारी सिचुएशन है जो कि यहाँ पर बनी हुई है। अब यहाँ पर एक चीज बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज डिस्कशन करेंगे जो कि है S X P which is like US का स्टॉक मार्केट। यूएस का स्टॉक मार्केट यहाँ पर एक बहुत बड़ी जो सपोर्ट है वो ब्रेक कर चुका है, वो भी हमने कल ही यहाँ पर बेसिकली देख ली थी। अगर हम बात करें तो देखिए यहाँ पर एक सपोर्ट था जो कि हॉरिजॉन्टल सपोर्ट था और इस सपोर्ट को अब यहाँ पर यूएस का स्टॉक मार्केट जो है यहाँ पर तोड़ चुका है। इसी के साथ साथ आप सब लोगों को एक और चीज बता दें कि यहाँ पर एक ये ट्रेंड लाइन बेसिकली बन रही थी जो कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। इस ट्रेंड लाइन को भी यूएस स्टॉक मार्केट ने बेसिकली S and P 500 ने ब्रेक डाउन कर दिया है। तो मेरे हिसाब से अब यूएस का स्टॉक मार्केट भी बहुत जल्दी तरीके से यहाँ पर और ज्यादा गिरेगा और ऐसे चांसेस बहुत ज्यादा बन जाएंगे कि यहाँ पर मार्केट ये जो सपोर्ट बनता है और यहाँ पर इस लेवल के आसपास जो सपोर्ट बनता है समथिंग अराउंड थर्टी सिक्स, थ्री सिक्स थ्री एट के आसपास ये भी लेवल और इसके ऊपर का जो लेवल है थ्री सेवन टू थ्री का लेवल, ये भी जो है यहाँ पर नेक्स्ट सपोर्ट देखने को मिल सकता है। लेकिन उम्मीद ये है कि ये सपोर्ट भी ब्रेक डाउन हो सकते हैं बहुत जल्दी और मार्केट के अंदर हमको एक बहुत बड़ा क्रैश जो है वो आते हुए दिख सकता है। इसका रीजन क्या है? इसका रीजन बेसिकली है मंथली चार्ट। अगर हम मंथली चार्ट पर अगर हम आ जाए, मैं यहाँ पर सारी की सारी जो भी ट्रेंड लाइन्स हैं और जो यहाँ पर हॉरिजॉन्टल लाइंस है इनको हटा देता हूँ थोड़ी देर के लिए और आप सब लोगों को यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ दो चीजें यहाँ पर लगा के दिखाऊंगा, which is like two hundred twenty M A और उसी के साथ साथ ट्वेंटी वन ई एम ए जो मेरे चार्ट पर है, मैं ये दो चीजें लगा के दिखाऊंगा आप सब लोगों को।
तो देखिए यहाँ पर पिछले कुछ समय के अंदर हमको क्या देखने को मिला था कि यहाँ पर सबसे पहले मंथली चार्ट पे 20 EMA 21 EMA के नीचे आ गए प्राइसेस। उसके बाद यहाँ पर रिक्लेम करने की कोशिश करी। बेसिकली अगर मैं बात करूँ तो 20 EMA को दोबारा से टेस्ट किया, यहाँ पर रीटेस्ट किया और उसके बाद दोबारा से यहाँ पर फॉलिंग है यहाँ पर मार्केट मंथली कैंडल के अंदर। और यहाँ पर सितंबर मंथ आप सब लोग जानते हैं कि क्वार्टर क्लोजिंग होगी, तो क्वार्टरली क्लोजिंग यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाली है। आने वाले कुछ दिन हमको यहाँ पर मार्केट के अंदर काफ़ी बेरिश नजर आ सकते हैं, तो डू ट्रेड वेरी केयरफुली। अगर आप यहाँ पे स्टॉक मार्केट में, अगर यूएस स्टॉक मार्केट में अगर कोई यहाँ पर गिरावट देखते हैं तो आने वाले समय के अंदर हमको यहाँ पर Bitcoin और CryptoCurrency Market के अंदर भी अच्छी खासी गिरावट आते हुए दिख सकती है। इन सब चीज़ों के लिए प्रिपेयर रहिएगा। मार्केट के अंदर कोई भी यहाँ पर लॉन्ग पोजीशन बनाने की अभी कोशिश नहीं करनी चाहिए जब तक हमको कोई एक हायर हाई ना मिल जाए। Bitcoin की अगर मैं बात करूं तो जो इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस है वो सब वो सब चीजें आप सब लोगों को जरूर बता देते हैं। इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस कौन से लेवल पर है, तो यहाँ पर वापस एक बारी के लिए वन डे चार्ट पर आएंगे और यहाँ पर जो यहाँ पर सारी जो ये जो चीजें हैं इसको ऑन कर लेते हैं। जो बेसिकली यहाँ पर हमारे पास जो यहाँ पे सारे के सारे हमने यहाँ पे बना रखे हैं trend lines and horizontal lines. तो देखिए यहाँ पर इंपॉर्टेंट लेवल है 20,700, 20,800 का लेवल, और यहाँ पे 20,800 यहाँ पर आप लिख सकते हैं। और उसके नीचे एक और यहाँ पर जो बेसिकली सपोर्ट था वो था 20,700 का। तो 20,700 800 is an important level of resistance now which was earlier a support. अब यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस हो जाती है और उस चीज के ऊपर जब इस, जब तक ये 20,700 800 के ऊपर नहीं जाता है प्राइस तब तक हमको यहाँ पर बुलिश होने की कोई ज़रूरत मेरे हिसाब से नहीं है, क्योंकि यहाँ पर सारा कुछ जो यहाँ पर जो आपको इंडिकेशन मिल रहा है वो एक बेरिश ही मिल रहा है। लोएस्ट क्लोजिंग हमको मिल चुकी है डेली डेली कैंडल के हिसाब से, तो यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाएगा मार्केट के अंदर कि ये मार्केट अभी और ज़्यादा नीचे की तरफ गिर सकता है, चाहे Bitcoin हो, चाहे बाकी सारी crypto करेंसीज हो, चाहे वो एनएफटीज ही क्यों ना हो या फिर वेब थ्री प्रोजेक्ट्स हो, सब कुछ चीज़ें यहाँ पर मार्केट में नीचे की तरफ गिर सकती हैं, इंक्लूडिंग बीएनबी। और बीएनबी के ऊपर भी मैं आप सब लोगों को कल अपडेट ऑलरेडी दे चुका हूं, अगर आपने कल का वीडियो नहीं देखा है तो डेफिनेटली जाकर जरूर देख लीजिए। तो फिलहाल के लिए दोस्तों आज के इस वीडियो में इतना ही। उम्मीद करता हूं कि आपको वीडियो काफी पसंद आया होगा और इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। अगर आपको वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा है, कुछ सीखने को मिला आपको आज के इस वीडियो के अंदर, तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ में, और कमेंट कर कर जरूर बताइएगा कैसा लगा आपको आज का वीडियो। तो फिलहाल के लिए दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। देखने के लिए आप सब लोग बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।